नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के स्कूलों में हर माह तीसरे शनिवार को रहेगी छुट्टी। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में अब हर महीने के तीसरे शनिवार को छुट्टी रहेगी। अन्य शनिवार को पूरी अवधि के लिए स्कूल खुलते रहेंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने इसे लेकर आदेश जारी कर दिया है। शिक्षक संघों की मांग पर यह नई व्यवस्था लागू की गई है। राज्य के सभी सरकारी स्कूल 5 सितंबर 2007 से प्रत्येक शनिवार को सुबह आठ बजे से ग्यारह बजे तक संचालित होते थे। अन्य दिवसों में स्कूल सुबह दस बजे से शाम चार बजे तक संचालित होते थे, लेकिन बच्चों के शिक्षण अधिगम में सुधार के लिए उनके सीखने के समय में वृद्धि और निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 द्वारा निर्धारित शिक्षण दिवसों की अनिवार्यता को लागू करने को लेकर 2 नवंबर 2021 को अधिसूचना जारी कर प्रत्येक शनिवार को पूर्ण कार्य दिवस घोषित कर दिया गया था। बता दें, अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ सहित कई संघों ने केंद्रीय विद्यालय की तर्ज पर प्रत्येक माह कम से कम एक शनिवार को अवकाश निर्धारित करने का अनुरोध शिक्षा सचिव से किया था। इस पर विचार करने के बाद 2 नवंबर 2021 को जारी अधिसूचना को संशोधित करते हुए प्रत्येक माह के तीसरे शनिवार को स्कूलों में अवकाश लागू करने का निर्णय लिया गया है। गुमला के सभी प्रखंडों में जवानों की बहाली के लिए चयन शिविर। Security skill council of India intelligence service India limited की ओर से गुमला जिले के विभिन्न प्रखंडों में 11 अगस्त तक तिथिवार चयन शिविर लगाया जा रहा है। शिविर में सुरक्षा जवान और सुरक्षा सुपरवाइजर की बहाली की जा रही है। भर्ती अधिकारी अरुण यादव ने बताया है कि शिविर के माध्यम से 500 सिक्योरिटी जवान एवं 150 सिक्योरिटी सुपरवाइजर की बहाली की जानी है। हर घर तिरंगा अभियान में पंचायतों के लिए खर्च की सीमा तय। पंचायती राज विभाग ने हर घर तिरंगा अभियान के लिए पंद्रहवें वित्त आयोग के अनाबद्ध अनुदान मद से पंचायतों के लिए खर्च की सीमा तय कर दी है। ग्राम पंचायत को अधिकतम पच्चीस सौ रुपये, पंचायत समिति सदस्य को पाँच हज़ार व जिला परिषद सदस्य को पच्चीस हज़ार रुपये खर्च करने की स्वीकृति दी गई है। अभियान में लगभग ग्यारह करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इस अभियान के व्यापक प्रचार प्रसार के लिए पंचायत समिति एवं जिला परिषद सदस्य को बैनर, पोस्टर एवं प्रचार वाहन का उपयोग करने को कहा गया है। राज्य में करीब साढ़े चार हजार ग्राम पंचायत, दो सौ पैंसठ पंचायत समिति व चौबीस जिला परिषद में इस पर काम होगा। वहीं पंचायती राज निदेशक राजेश्वरी बी ने आज़ादी के अमृत महोत्सव के मद्देनजर सभी उप विकास आयुक्तों को अभियान के सफल आयोजन को लेकर आवश्यक निर्देश दिए हैं।
आदिवासी दिवस और मुहर्रम के लिए Ranchi में तीन हज़ार जवानों की तैनाती। विश्व आदिवासी दिवस पर 9 अगस्त को मोराबादी में होने वाले कार्यक्रम व मुहर्रम को देखते हुए Ranchi पुलिस ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। राजधानी में मजिस्ट्रेट समेत तीन हज़ार पुलिस पदाधिकारी व जवानों की तैनाती की गई है। सुरक्षा में IRB, CRPF, rapid action police, JAP, जिला पुलिस व होमगार्ड को लगाया गया है। इस दौरान छह ड्रोन सहित 400 सीसीटीवी कैमरे से भी नज़र रखी जाएगी। अति संवेदनशील व संवेदनशील इलाके में डीएसपी स्तर के पदाधिकारियों के साथ क्यूआरटी को भी तैनात किया गया है। हालाँकि मेन रोड में मुहर्रम का जुलूस नहीं निकलेगा, फिर भी सुरक्षा चाक चौबंद रहेगी। Jharkhand में तीसरी कक्षा के बच्चे गणित और भाषा में पिछड़े। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि Jharkhand में क्लास तीन के बच्चे वर्ष 2017 की तुलना में 2021 में कमज़ोर पाए गए हैं। गणित और भाषा में तो समस्या और भी ज़्यादा गंभीर है। नैस के रिजल्ट के आधार पर बच्चों के पठन पाठन को लेकर जिलों को दिशा निर्देश भेज दिया गया है। Jharkhand शिक्षा परियोजना ने अपने पत्र में कहा है कि नैस 2021 के रिजल्ट में राज्य में सभी कक्षाओं के विद्यार्थियों को सभी विषयों में वर्ष 2017 की तुलना में कम अंक प्राप्त हुए हैं। कक्षा तीन में वर्ष 2017 में भाषा में Jharkhand राष्ट्रीय स्तर पर ग्यारहवां था, जो 2021 में पच्चीसवां हो गया है। इसी प्रकार गणित में तेरहवां से उन्नीसवां व विज्ञान में सोलहवां से पच्चीसवां हो गया है। इसी प्रकार अन्य कक्षाओं में भी प्रदर्शन वर्ष 2017 की तुलना में खराब रहा है। Jharkhand के सात हजार प्राथमिक विद्यालय में कक्षा संचालन के लिए सरकार लेगी स्थानीय लोगों की मदद। Jharkhand के सात हजार प्राथमिक विद्यालयों में कक्षा संचालन के लिए सरकार स्थानीय युवाओं की मदद लेगी। इन सभी विद्यालयों में एक शिक्षक के भरोसे एक से पाँच तक की कक्षाएँ संचालित होती हैं, जिससे बच्चों की पढ़ाई प्रभावित होती है। इससे संबंधित शिक्षा परियोजना ने सभी जिलों के डीईओ और डीएसई को पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है कि राज्य के सात हजार एकल शिक्षकीय विद्यालयों में विद्यालय प्रबंधन समिति तथा पढ़े लिखे युवाओं की मदद ली जाए, जिससे क्लास का संचालन बेहतर तरीके से हो सके। इसके लिए विद्यालय प्रबंधन समिति जागरूकता अभियान चलाएगी। निर्मल महतो शहादत दिवस पर हेमंत सोरेन बोले, जल्द होगी बहाली। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को पूर्व की सरकार के खिलाफ जमकर बोला। जमशेदपुर के कदमा उलियान स्थित शहीद निर्मल महतो के पैंतीसवें शहादत दिवस पर समाधि स्थल पर श्रद्धांजलि देने के बाद जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने पूर्व की सरकार को बेईमान तक कह दिया।
उन्होंने कहा कि पिछले 20 वर्षों में पूर्व की सरकारों ने राज्य को खोखला बना दिया। यहाँ वैसे लोगों ने राज किया जिन्हें यहाँ के मूलवासी, आदिवासी, दलित, अल्पसंख्यक से कोई लेन देन नहीं था। मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand में जल्द पुलिस, शिक्षक व जनजातीय भाषा में बहाली होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand में प्रतिभा व होनहारों की कमी नहीं है। राज्य में जल्द पुलिस, शिक्षक व जनजातीय भाषा में बहाली की जाएगी। उन्होंने बताया है कि राज्य में जेपीएससी पहले एक हज़ार दिनों में परीक्षा लेता था। हमारी सरकार ने 250 दिनों में परीक्षा आयोजन कराई है। केंद्र से 80 करोड़ रुपए नहीं मिलने से मनरेगा की 9000 योजनाओं पर ग्रहण। केंद्र सरकार ने मनरेगा के लिए 80 करोड़ रुपए राशि अभी तक विमुक्त नहीं की है। इसके कारण 9000 से अधिक योजनाएँ अधूरी है। हाल में मनरेगा के तहत सरकार ने पानी रोको पौधा रोपो अभियान शुरू की है। प्रखंड के तेरह सौ हेक्टेयर क्षेत्र में पौधारोपण करने का लक्ष्य है। बता दें, इसमें आपूर्तिकर्ता ही लाभुक को फलदार पौधे देंगे। आम व अमरूद का पौधा उपलब्ध कराने का निर्देश आपूर्तिकर्ता को निर्देश दिया गया है। वहीं पौधे की राशि आपूर्तिकर्ता के खाता में आरटीजीएस होगी। वहीं पौधारोपण अभियान में मजदूरी मद की राशि मजदूरों के खाते में दी जाएगी। Jharkhand कांग्रेस विधायकों के घर बंगाल सीआईडी का छापा। पश्चिम बंगाल में उनचास लाख रुपए के साथ पिछले दिनों गिरफ्तार तीनों कांग्रेसी विधायक इरफान अंसारी, राजेश कच्छप और नमन बिक्सल कोनगाड़ी के सरकारी व निजी आवासों में सोमवार को बंगाल सीआईडी ने एक साथ छापेमारी की। इस छापेमारी में बंगाल सीआईडी को Jharkhand पुलिस का भी पूरा सहयोग मिला। फायर स्टेशन अफसर व अग्नि चालक में पहली बार बम्पर बहाली। Jharkhand अग्निशमन विभाग कर्मचारियों और पदाधिकारियों की कमी झेल रहा है। फायर स्टेशन अफसर से लेकर स्टेशन फायर अफसर व अग्नि चालकों के पदों पर भारी रिक्तियाँ हैं। अग्निशमन विभाग में रिक्तियों के चलते आ रही परेशानियों ने पुलिस महानिदेशक ने राज्य सरकार को अवगत कराया था, जिसके बाद अब इन रिक्तियों को भरने की प्रक्रिया शुरू हुई है। राज्य अग्निशमन में तैंतीस फायर स्टेशन अफसर व दो सौ अस्सी अग्नि चालकों के पदों पर जल्द बहाली शुरू होगी। सीएम हेमंत सोरेन व बसंत सोरेन मामले की सुनवाई 12 अगस्त को। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से जुड़ी मामले में अब 12 अगस्त को भारत निर्वाचन आयोग सुनवाई करेगा। सोमवार को इस मामले में भाजपा की ओर से वरीय अधिवक्ता मानधीर सिंह और कुमार हर्ष की ओर से आयोग को बताया गया है कि हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री होने के साथ साथ खान मंत्री भी हैं। उन्होंने स्वयं अपने नाम से लीज आवंटित कराया था। ऐसा आज तक नहीं हुआ है कि खान मंत्री ने स्वयं के लिए लीज आवंटित करा लिया है। यह याचिका पूरी तरह से सुनवाई योग्य है और जनप्रतिनिधि कानून की धारा नौ ए इन पर लागू होता है। ऐसे में इनकी विधानसभा की सदस्यता रद्द कर देनी चाहिए।
मुहर्रम को लेकर अलर्ट मोड में गुमला पुलिस। उपद्रवियों से निपटने के लिए गुमला जिला के सभी 18 थाना की पुलिस ने पूरी तैयारी की है। सबसे ज़्यादा सजग गुमला थाना की पुलिस है। 9 अगस्त को मुहर्रम जुलूस व जगह जगह पर मेला है। इसे लेकर पुलिस पूरी तरह अलर्ट है ताकि कोई असामाजिक तत्व अफवाह न फैला सके। अगर अफवाह के बाद माहौल बिगड़ता है तो उससे निपटने के लिए पुलिस ने तैयारी की है। उपद्रवियों से निपटने के लिए पुलिस अधिकारी व जवानों ने गुमला शहर में मॉक ड्रिल भी की। साथ ही परमवीर अल्बर्ट एक्का स्टेडियम गुमला में अभ्यास किया गया। Jharkhand में बांग्लादेशी मुसलमानों की घुसपैठी बड़ी समस्या, बीजेपी सांसद। भारतीय जनता पार्टी के सांसद निशिकांत दुबे ने सोमवार को लोकसभा में Jharkhand में बांग्लादेशी मुसलमानों की घुसपैठ का मुद्दा उठाया। इसके साथ ही निशिकांत दुबे ने मांग की है कि सरकार वहां राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर की कवायद शुरू करे और हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली राज्य सरकार को इस्लामीकरण गतिविधियों का समर्थन करने के लिए बर्खास्त करे। सदन में नियम 377 के तहत मुद्दा उठाते हुए दुबे ने कहा कि वहां पिछले तेरह से चौदह सालों से Jharkhand से सटे बंगाल से घुसपैठ के मुद्दे को उठा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि इस मुद्दे का हिंदू मुसलमान से कोई लेन देन नहीं है, क्योंकि घुसपैठ करने वाले हिंदू और मुसलमान दोनों का रोजगार छीन लेते हैं। Ranchi रेलवे स्टेशन दुर्गा पूजा समिति पंडाल निर्माण फिर से शुरू। Ranchi रेलवे स्टेशन दुर्गा पूजा समिति के पंडाल का निर्माण सोमवार को फिर से आरंभ हुआ। रांची रेलवे स्टेशन में शेरशाह स्टेडियम के पीछे रांची के विधायक सीपी सिंह की मौजूदगी में कारीगरों ने पंडाल निर्माण के लिए बांस बल्ली से बुनियाद तैयार करना आरंभ किया। विधायक ने कहा है कि अगर रांची रेलवे स्टेशन प्रशासन पंडाल निर्माण में व्यवधान उत्पन्न करता है तो पहले मुझसे सामना करना होगा। उन्होंने बताया है कि अवैध निर्माण का बहाना कर रेल प्रशासन कमेटी के सदस्यों को परेशान कर रहा है। कमेटी की ओर से बताया गया है कि पिछले पचहत्तर साल से पूजा का आयोजन किया जा रहा है। तीनों बोर्ड के टॉपरों सहित दस हजार विद्यार्थी सम्मानित। Private school and children welfare association पासवा की ओर से सोमवार को खेलगांव स्थित हरवंश टाना भगत स्टेडियम में राज्य स्तरीय छात्र प्रतिभा सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। इसमें दस हजार से अधिक छात्र छात्राओं को सम्मानित किया गया। सीबीएसई, आईसीएसई और जैक बोर्ड की दसवीं और बारहवीं परीक्षा के टॉपर और 80 प्रतिशत से अधिक अंक लाने वाले छात्र छात्राओं को वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव, पद्मश्री मुकुंद नायक, पासवा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सैयद सम्याल अहमद और प्रदेश अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे ने सम्मानित किया।
Jharkhand के वकीलों का बढ़ी कोर्ट फीस से भुगतान से इनकार। Jharkhand के वकील बढ़ी हुई दर पर कोर्ट फीस का भुगतान नहीं करेंगे। बार काउंसिल ने आपात बैठक में निर्णय लेकर राज्य के वकीलों से बढ़ी हुई दर पर फीस का भुगतान नहीं करने को कहा। इस संबंध में राज्य के सभी बार संघों को बार काउंसिल ने पत्र भेज दिया है। सरकार ने यदि फीस बढ़ोतरी वापस नहीं ली तो 10 अगस्त के बाद पूरे राज्य के वकील लंबा आंदोलन चले जाएंगे। Jharkhand बार काउंसिल ने आंदोलन पर निर्णय लेने के लिए 10 अगस्त को एक आम बैठक भी बुलाई है, जिसमें सभी बार संघों के निर्वाचित पदाधिकारियों और काउंसिल के सदस्यों को आमंत्रित किया गया है। Jharkhand कैश कांड, बंगाल सीआईडी ने जामताड़ा में इरफान अंसारी के घर तीन घंटे तक तलाशे सबूत। हावड़ा कैश कांड की जांच के सिलसिले में जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी के जामताड़ा कोर्ट रोड स्थित आवास पर बंगाल सीआईडी की टीम ने छापेमारी की। हावड़ा में भारी मात्रा में कैश के साथ पकड़े गए विधायक इरफान अंसारी फिलहाल बंगाल सीआईडी की रिमांड में हैं, जहां उनसे लगातार पूछताछ की जा रही है। आपको बता दें कि बंगाल के हावड़ा स्थित पंचला पुलिस ने इरफान अंसारी सहित Jharkhand कांग्रेस के अन्य दो विधायक नमन बिक्सल और राजेश कच्छप को 48 लाख रुपए कैश के साथ गिरफ्तार किया था। Ranchi में आज से शुरू होगा जनजातीय महोत्सव। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शाम मोराबादी मैदान पहुंचे। मुख्यमंत्री ने विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर 9 एवं 10 अगस्त को Ranchi के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में आयोजित होने वाले Jharkhand जनजातीय महोत्सव की तैयारियों का निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री ने मुख्य मंच की सजावट, विभिन्न स्टॉल की जानकारी, अन्य साज सज्जा, आगंतुकों के आने जाने एवं बैठने की व्यवस्था, फूड सेंटर, सुरक्षा व्यवस्था सहित सभी आवश्यक पहलुओं पर बारीकी से निरीक्षण करते हुए अधिकारियों को कई महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिए। जंगली मशरूम खाने से लोहरदगा के सात लोग बीमार। Jharkhand के लोहरदगा जिले के सदर प्रखंड क्षेत्र के निगनी कुंबा टोली में सात लोग खेत में उगे जंगली मशरूम खाने से बीमार हो गए, जिसके बाद सभी को सदर अस्पताल पहुंचाया गया, जहां सभी का इलाज जारी है। डॉक्टरों के मुताबिक सभी की हालात स्थिर है। बता दें, निगमी कुंबा टोली के विनोद साहू और विश्वनाथ उरांव के परिवार के सदस्यों ने खेत में उगे मशरूम को घर लाकर सब्जी बनाकर खाया था। फसल राहत योजना के लिए 15 सितंबर तक करें आवेदन। खूंटी उपायुक्त के निर्देश पर सोमवार को जिले के सभी प्रखंडों में Jharkhand राज्य फसल राहत योजना के सफल क्रियान्वयन को लेकर शिविर का आयोजन किया गया। शिविर के माध्यम से सुगम निबंधन और योजना को लेकर ग्रामीणों को जागरूक भी किया गया। उपायुक्त के निर्देश पर प्रत्येक चार पंचायतों पर सुपरवाइजर की प्रतिनियुक्ति की गई है। उनके द्वारा योजना का उचित अनुश्रवण किया जाएगा। साथ ही प्रखंड के वरीय पदाधिकारियों द्वारा निरंतर क्षेत्र का भ्रमण कर लोगों को जागरूक किया जा रहा है। योजना के अंतर्गत प्रत्येक ग्राम में बृहत स्तर पर जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है।
Ranchi एयरपोर्ट को उड़ाने की धमकी देने वाला गिरफ्तार। Jharkhand की राजधानी Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को उड़ाने की धमकी देने के मुख्य आरोपी सहित दो आरोपियों को बिहार से गिरफ्तार कर लिया गया है। इस दौरान Ranchi पुलिस ने उनके पास से धमकी देने में प्रयुक्त सिम कार्ड भी बरामद किया है। इस मामले में तीन लोगों की संलिप्तता की बात सामने आई थी। एक व्यक्ति को एयरपोर्ट पुलिस पहले ही हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही थी। आपको बता दें कि एयरपोर्ट निदेशक को तीन बार एक ही नंबर से धमकी मिल चुकी थी। धन्यवाद।